नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। राजस्थान स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। संधारणीय फसल उत्पादन और मृदा स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए नैनो उर्वरक रिपोर्ट जारी की गई। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने श्रीलंका के लिए तीन बिलियन डॉलर के बेलआउट की मंजूरी दी। यूरोपीय संघ ने कहा है कि वो अपने कार्बन सीमा समायोजन तंत्र को लागू करते हुए भारत के साथ सहयोग करने को तैयार है। प्याज की कटाई के बाद होने वाले नुकसान को रोकने के लिए इसे गामा किरणों से विकिरणित किया जाएगा। इसके अलावा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कहा कि भारत का लक्ष्य एक संस्थागत ढांचे के रूप में डिजिटल स्वास्थ्य पर एक वैश्विक पहल शुरू करना है। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं राइट टू हेल्थ की। ऐसा विधेयक पारित करने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक में कुल 20 अधिकार दिए गए हैं। ये विधेयक राज्य के प्रत्येक निवासी को सभी सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल केंद्रों पर बाह्य रोगी विभाग यानी ओपीडी सेवाओं और अंतः रोगी विभाग यानी आईपीडी सेवाओं का लाभ उठाने का अधिकार देता है। साथ ही चुनिंदा प्राइवेट अस्पतालों में भी समान स्वास्थ्य सेवाएँ निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाएँगी। आपको बता दें कि भारत के संविधान के मुताबिक अस्पताल और औषधालय सहित लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता राज्य सूची के विषय हैं। राइट टू हेल्थ राज्यों पर यह कानूनी दायित्व आरोपित करता है कि वो अपने निवासियों के लिए समय पर स्वीकार्य और किफायती उच्च गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य देखभाल सुनिश्चित करे। इन अधिकारों में सुरक्षित और पीने योग्य जल, स्वच्छता, भोजन, आवास, स्वास्थ्य संबंधी जानकारियां, शिक्षा और लैंगिक समानता शामिल है। सुप्रीम कोर्ट ने बंधुआ मुक्ति मोर्चा बनाम भारत संघ और अन्य मामले में निर्णय दिया था कि जीवन के अधिकार यानी कि अनुच्छेद 21 के दायरे में राइट टू हेल्थ भी शामिल है। राइट टू हेल्थ की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें समावेशिता को बढ़ावा दिया जाएगा, यानी कि स्वास्थ्य नीति और कार्यक्रमों के क्रियान्वयन के समय उन लोगों की जरूरतों को सर्वप्रथम प्राथमिकता देनी चाहिए जो सबसे कमजोर हैं, और इस तरह से व्यापक समानता सुनिश्चित हो सकेगी। और इसके अलावा ये भेदभाव रहित होना चाहिए, यानी कि जाति, आयु, निर्जातीयता आदि के आधार पर भेदभाव किए बिना राइट टू हेल्थ का लाभ दिया जाना चाहिए। वहीं भागीदारी की बात करें तो इसमें गैर राज्य अभिकर्ताओं सहित सभी हितधारकों की सार्थक भागीदारी होती है। राइट टू हेल्थ को लागू करने में कई चुनौतियां हैं। सरकार द्वारा स्वास्थ्य व्यय बहुत कम है। इसके अलावा देश में चिकित्सक जनसंख्या और नर्स जनसंख्या अनुपात काफी कम है। प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल क्षेत्र की स्थिति सही नहीं है। साथ ही स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच में क्षेत्रीय स्तर पर असमानता विद्यमान है और स्वास्थ्य क्षेत्र की शासी संरचना कमजोर है। भारत में राइट टू हेल्थ सुनिश्चित करने के लिए कई पहलें शुरू की गई हैं, जैसे कि पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत एक उच्च स्तरीय समूह गठित किया गया था। इसने राइट टू हेल्थ को मौलिक अधिकार घोषित करने की सिफारिश की थी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति में सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज का प्रावधान है। साथ ही मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम 2017, आयुष्मान भारत मिशन, राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति 2021 आदि कुछ अन्य पहले हैं। अगली खबर कृषि से जुड़ी हुई है। संधारणीय फसल उत्पादन और मृदा स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए नैनो उर्वरक रिपोर्ट जारी की गई है। हाल ही में संसदीय स्थायी समिति की एक रिपोर्ट में नैनो उर्वरकों के उपयोग के लाभों को रेखांकित किया गया है। इस रिपोर्ट में नैनो उर्वरकों के उपयोग को बढ़ावा देने के तरीकों पर भी सुझाव दिए गए हैं। इससे पहले इफ्को ने नैनो प्रौद्योगिकी आधारित उर्वरकों का विकास किया था। इसके अलावा इफ्को ने नैनो उर्वरक मैक्रोन्यूट्रिएंट ग्रेड्स और सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रिएंट ग्रेड्स यानी कि nano zinc, nano copper, nano boron, nano sulphur आदि का भी विकास किया है। नैनो उर्वरकों के लाभ इसलिए हैं क्योंकि इसमें मूल्य संबंधी लाभ है। किसानों के लिए खेती की इनपुट लागत को ये कम करता है। इसके अलावा उच्च दक्षता है। उदाहरण के लिए नैनो यूरिया की दक्षता पिचासी से नब्बे प्रतिशत है। वहीं पारंपरिक यूरिया की दक्षता केवल पच्चीस प्रतिशत ही है। ये तुलनात्मक रूप से ज्यादा फसल उपज सुनिश्चित करता है। नैनो उर्वरकों के उपयोग से औसतन आठ प्रतिशत अधिक फसल उपज हासिल की गई थी। नैनो उर्वरकों के उपयोग से यूरिया के आयात, सरकारी सब्सिडी, लॉजिस्टिक और भंडारण लागत में उल्लेखनीय कमी आएगी। इसके अलावा कृषि क्षेत्र में संधारणीयता हासिल करने में मदद मिलेगी। ऐसा नैनो उर्वरकों के उपयोग से फसलों में पोषक तत्वों की ग्रहण क्षमता बढ़ने, जल की खपत के कम होने और पर्यावरणीय क्षति में कमी आने से संभव हो सकेगा। रिपोर्ट में और भी कई सिफारिशें की गई हैं, जैसे कि नैनो उर्वरक का उत्पादन सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्र की कंपनियों द्वारा किया जाना चाहिए। नैनो उर्वरक के उत्पादन को उत्पादन से संबद्ध प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत लाना चाहिए। उर्वरक उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले कच्चे माल से समृद्ध देशों के साथ दीर्घकालिक समझौते किए जाने चाहिए। इसके विपरीत उनके साथ मिलकर संयुक्त उद्यम संयंत्र स्थापित भी करने चाहिए। भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड की बात करें तो ये एक बहुराज्य सहकारी समिति है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। ये देश की सबसे बड़ी सहकारी समिति तथा देश की सबसे बड़ी उर्वरक निर्माता है। इफ्को की बाजार हिस्सेदारी कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर्स के मामले में लगभग उनतीस प्रतिशत तथा यूरिया के मामले में लगभग उन्नीस प्रतिशत है। और आइए अब बात करते हैं IMF की, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। IMF ने श्रीलंका के लिए तीन बिलियन डॉलर के बेलआउट को मंजूरी दी है। IMF के बेलआउट में आमतौर पर एक वित्तीय पैकेज, संरचनात्मक सुधार पैकेज और ऋण संबंधी विशेष शर्तें शामिल होती हैं। संरचनात्मक सुधार पैकेज के तहत उधार लेने वाले देश को घरेलू आर्थिक सुधार करने होते हैं। आपको याद होगा कि 1990 से पहले जब भारत में आर्थिक संकट आया था तो IMF ने भारत के लिए भी इस तरीके के संरचनात्मक सुधार पैकेज जारी किए थे। श्रीलंका के लिए IMF सहायता सुनिश्चित कराने में भारत, जापान और चीन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ये तीनों देश श्रीलंका के तीन सबसे द्विपक्षीय कर्जदाता देश भी हैं। आपको बता दें कि जापान तो पेरिस क्लब का सदस्य है, लेकिन भारत जो है वो एडहॉक बेसिस पे पेरिस क्लब का सदस्य है। भारत परमानेंट मेंबर नहीं है। और पेरिस क्लब ऐसे देशों का समूह है जो कि कर्जदाता देशों को कहीं ना कहीं आ रही जो डिफिकल्टीज हैं उनसे निपटने में सहायता करते हैं और सतत समाधान प्रदान करते हैं।
बेलआउट IMF की एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के तहत प्रदान किया जाता है। ये सहायता तब दी जाती है जब कोई देश अर्थव्यवस्था की संरचनात्मक कमजोरियों के कारण मध्यम अवधि में भुगतान संतुलन की गंभीर समस्याओं का सामना कर रहा होता है, जिनके समाधान में कुछ समय लग सकता है। एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी सहायता से कई शर्तें जुड़ी होती हैं, जिनके कारण बैलेंस ऑफ पेमेंट संकट उत्पन्न हुआ था। IMF की अन्य महत्वपूर्ण ऋण सुविधाओं की बात करें तो ये स्टैंड बाय अरेंजमेंट प्रदान करती है, यानी कि ये किसी देश की बाहरी वित्तीय जरूरतों के लिए और अल्पकालिक वित्त पोषण के साथ उसकी समायोजन नीतियों का समर्थन करने के लिए दी जाती है। इसके अलावा ऋण सुविधाएं फ्लेक्सिबल क्रेडिट लाइन पर भी प्रदान की जाती हैं। ये सुविधा बहुत मजबूत नीतिगत ढांचे वाले देशों को संकट रोकने और संकट दूर करने के लिए ऋण देने के लिए उपलब्ध कराई जाती है। इसके अलावा है स्टैंड बाय क्रेडिट फैसिलिटी। इसके तहत अल्पकालिक बैलेंस ऑफ पेमेंट जरूरतों वाले निम्न आय वाले देशों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। वहीं एक्सटेंडेड क्रेडिट फैसिलिटी ये सुविधा दीर्घकालिक बैलेंस ऑफ पेमेंट समस्याओं वाले देशों के लिए उपलब्ध है। साथ ही प्रिकॉशनरी एंड लिक्विडिटी लाइन ऋण सुविधा भी प्रदान की जाती है। ये उन देशों के लिए उपलब्ध है जिनकी बुनियादी आर्थिक स्थिति मजबूत तो है, लेकिन उनमें कुछ कमजोरियां भी हैं। ये कमजोरियां उन्हें फ्लेक्सिबल क्रेडिट लाइन का उपयोग करने से रोकती हैं। अभी तक हम बात कर रहे थे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना की परिकल्पना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन 1944 में की गई थी। ये एक विशेष संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है। भारत इसका संस्थापक सदस्य है और इसके कार्य हैं अपने सदस्य देशों की आर्थिक और वित्तीय नीतियों की निगरानी करना। ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता और मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रों को नीतिगत सलाह प्रदान करता है। विकास बैंकों के विपरीत IMF विशेष परियोजनाओं के लिए ऋण नहीं देता है। साथ ही संकट से बचाव में मदद करने के लिए एहतियाती वित्त पोषण के रूप में वित्त भी उपलब्ध करवाता है। अगला टॉपिक है, यूरोपीय संघ ने कहा है कि वो अपने कार्बन सीमा समायोजन तंत्र को लागू करते हुए भारत के साथ सहयोग करने को तैयार है। यूरोपीय संघ की ये पेशकश तब आई है जब भारत CBAM यानी कि कार्बन सीमा समायोजन तंत्र के प्रत्युत्तर में यूरोपीय संघ से होने वाले आयात पर जवाबी प्रशुल्क लगाने पर विचार कर रहा है। कार्बन सीमा समायोजन तंत्र को भारत ने विकासशील देशों के प्रति भेदभावपूर्ण बताया है। CBAM यूरोपीय संघ की एक योजना है। इसके तहत 2026 से कार्बन गहन उत्पादों पर कर लगाया जाएगा। कार्बन गहन उत्पादों में लोहा और इस्पात, सीमेंट, उर्वरक, एल्यूमिनियम, विद्युत उत्पादन आदि आते हैं। CBAM के उद्देश्य हैं यूरोपीय संघ में प्रवेश करने वाले कार्बन गहन उत्पादों के उत्पादन के दौरान उत्सर्जित कार्बन का उचित मूल्य निर्धारित करना। इसके अलावा गैर यूरोपीय देशों में स्वच्छ ऊर्जा पर आधारित औद्योगिक उत्पादन को प्रोत्साहित करना और कार्बन रिसाव की समस्या को हल करना। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने इन्फ्लेशन रिडक्शन एक्ट पारित किया है। ये कानून यूरोपीय संघ के यानी कार्बन सीमा समायोजन तंत्र के समान ही कार्बन गहन उत्पादों के आयात पर एक कार्बन शुल्क आरोपित करने का प्रावधान करता है। यानी कि भारत से अगर ऐसा कोई भी उत्पाद जाता है जो ज्यादा कार्बन उत्सर्जन करता है, तो अगर ये यूरोपीय संघ में जाएगा तो यूरोपीय संघ इस पर टैक्स लगाएगा और उसे कार्बन शुल्क कहा जाएगा। अब इस तरीके के जो कदम उठाए जाएंगे इससे भारत की इकोनॉमी पर भी बहुत प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि भारत ईयू को वार्षिक रूप से लगभग दो बिलियन डॉलर मूल्य के उत्पादों का निर्यात करता है और इन पर कार्बन सीमा समायोजन प्रशुल्क लगाए जा सकते हैं और इसकी वजह से बाजार में विकृति पैदा हो सकती है। पक्षकारों के बीच पहले से ही विश्वास की कमी है और इस कदम से ये और ज्यादा बढ़ जाएगी। वैश्विक बाजार में प्रतिस्पर्धी बने रहने के लिए बहुत तेजी से विकार्बनीकरण करने के लिए संघर्ष करना पड़ सकता है। कार्बन सीमा समायोजन तंत्र साझा लेकिन विभेदित जिम्मेदारियों और संबंधित क्षमताओं के सिद्धांत के प्रतिकूल है। यहाँ पर साझा लेकिन विभेदित जिम्मेदारियों की बात करें तो अगर हम विकसित देशों की बात करें तो यहाँ पर ज्यादा कार्बन उत्सर्जन होता है बजाय कि विकासशील देशों के। और अगर संबंधित क्षमताओं की भी बात करें तो विकसित देशों के पास प्रौद्योगिकी रूप से ज्यादा क्षमता है, तकनीकी रूप से वो ज्यादा सक्षम है कि वो विकार्बनीकृत उत्पाद तैयार कर सकें और सस्ती लागत पर तैयार कर सकें। वहीं अगर विकासशील देशों की बात करें तो उनके पास इतनी क्षमता मौजूद नहीं है और विकासशील देशों के पास इस तरह की प्रौद्योगिकी भी नहीं है। अब इसमें हमने एक टर्म यूज की थी कार्बन रिसाव। तो इसमें क्या है कि कुछ विकसित राष्ट्र उत्सर्जन में कटौती करने के प्रयासों के तहत अपने ही देश में कार्बन गहन व्यवसायों पर उच्च कर लगाते हैं और उच्च कर से बचने के लिए इन विकसित देशों की कंपनियां अपने प्रदूषणकारी व्यवसायों को उन देशों में स्थानांतरित कर लेती हैं जहां पर कार्बन उत्सर्जन से संबंधित नियम उतने ज्यादा सख्त नहीं होते हैं। इसे ही कार्बन रिसाव कहा जाता है। अगला टॉपिक खेती से ही संबंधित है। प्याज की कटाई के बाद होने वाले नुकसान को रोकने के लिए इसे गामा किरणों से विकिरणित किया जाएगा। प्याज की जल्दी खराब होने वाली प्रकृति, प्रसंस्करण का निम्न स्तर और भंडारण का दोषपूर्ण बुनियादी ढांचा प्याज की कटाई के बाद होने वाले नुकसान का कारण बनता है। इस प्रोसेस में लगभग 25% प्याज का नुकसान हो जाता है। विकिरण यानी इरेडिएशन प्याज में अंकुरण को रोकता है और इस तरह से कटाई के बाद होने वाले नुकसान को कम करने में मदद मिलेगी। खाद्य विकिरण में खाद्य संरक्षण के लिए आयनकारी विकिरणों से प्राप्त ऊर्जा का नियंत्रित उपयोग किया जाता है। ये आयनकारी विकिरण है गामा किरणें, इलेक्ट्रॉन और एक्सरे। विकिरण उन जैविक प्रक्रियाओं को बाधित करता है जो उत्पादों के क्षय का कारण बनती हैं। गामा किरण, एक्सरे या इलेक्ट्रॉन खाद्य में किसी भी प्रकार की रेडियोधर्मिता उत्पन्न नहीं होने देते हैं। खाद्य पदार्थों पर उपयोग के लिए कई स्वीकृत विकिरण के स्रोत हैं, जैसे कि कोबाल्ट, जिसे कोबाल्ट 60 के नाम से भी जाना जाता है, या फिर सीजियम 137। इनमें रेडियोधर्मी रूप से निकलने वाली गामा किरणें हैं। इनका चिकित्सा और दंत उत्पादों को जीवाणु रहित बनाने के लिए नियमित रूप में उपयोग किया जाता है। खाद्य में लक्षित पदार्थ से इलेक्ट्रॉनों की एक उच्च ऊर्जा वाली धारा को परावर्तित करके एक्सरे का सृजन किया जाता है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक बीम यानी ई बीम एक्सरे की तरह होती है।
और खाद्य में एक इलेक्ट्रॉनिक त्वरक से उत्सर्जित उच्च ऊर्जा इलेक्ट्रॉन्स की धारा होती है। इन सभी उपायों से क्या होता है कि खाद्य जनित बीमारी पैदा करने वाले जीव जैसे कि ई कोलाई बैक्टीरिया आदि नष्ट हो जाते हैं। उपयोग अवधि बढ़ाने के लिए खाद्य फसलों के अंकुरण और पकने में ये देरी करते हैं। इसके अलावा विकिरण खाद्य पदार्थों को खराब करने और सड़ाने वाले जीवों को नष्ट या निष्क्रिय करता है। विकिरण खाद्य पदार्थों को जीवाणु रहित बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे उन्हें बिना रेफ्रिजरेशन के सालों तक स्टोर किया जा सकता है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कहा है कि भारत का लक्ष्य एक संस्थागत ढांचे के रूप में डिजिटल स्वास्थ्य पर एक वैश्विक पहल शुरू करना है। स्वास्थ्य मंत्री ने WHO द्वारा आयोजित डिजिटल स्वास्थ्य पर एक वैश्विक सम्मेलन को संबोधित किया है। इसमें उन्होंने कहा है कि ये ढांचा डिजिटल स्वास्थ्य के लिए वैश्विक प्रयासों को एकजुट करेगा और अत्याधुनिक तकनीकों के उपयोग से डिजिटल समाधानों को आगे बढ़ाएगा। डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल में कई श्रेणियां शामिल हैं, जैसे कि मोबाइल स्वास्थ्य, स्वास्थ्य सूचना प्रौद्योगिकी, धारण करने योग्य उपकरण, टेलीहेल्थ और टेलीमेडिसिन और पर्सनलाइज्ड मेडिसिन। इन प्रौद्योगिकियों में स्वास्थ्य देखभाल और संबंधित उपयोगों के लिए कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म, कनेक्टिविटी, सॉफ्टवेयर और सेंसर का उपयोग किया जा रहा है। डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल के कई लाभ हैं। इससे अक्षमताओं को कम करने में मदद मिलेगी, ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुंच में सुधार होगा, लागत में कमी आएगी, गुणवत्ता में सुधार होगा, रोगियों के लिए दवा को अधिक पर्सनलाइज बनाया जा सकेगा, रोग निदान में सुधार होगा और कार्यबल का इष्टतम उपयोग सुनिश्चित होगा। वहीं उसकी चुनौतियों की बात करें तो भारत में स्वास्थ्य देखभाल की संघीय प्रकृति कार्यों या प्रयासों के बिखराव का कारण बन सकती है। डिजिटल प्रणाली में डिजिटल रूप से निरक्षर लोग पीछे छूट सकते हैं। डिजिटल बुनियादी ढांचे के विकास की उच्च लागत और कुशल कार्यबल की कमी है। विश्व स्वास्थ्य सभा ने 2020 में डिजिटल स्वास्थ्य पर WHO की वैश्विक रणनीति को अपनाया था और इसमें नवाचार और डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल में हुए नवीनतम विकास को शामिल करने के लिए एक रोड मैप प्रस्तुत किया गया है। इससे स्वास्थ्य परिणामों में सुधार करने में मदद मिलेगी। भारत में इस संबंध में कई पहलें की गई हैं, जैसे कि भारत की स्वास्थ्य सेवा प्रणाली का डिजिटलीकरण करने के लिए Ayushman Bharat digital mission launch किया गया। प्रसव पूर्व और प्रसव के बाद तथा टीकाकरण संबंधी स्वास्थ्य सेवाओं के लिए गर्भवती महिलाओं और बच्चों का डेटाबेस बनाया गया है। वहीं डिजिटल एप्लीकेशंस जैसे ई रक्तकोष, ई संजीवनी, कोविन आदि लॉन्च की गई है। और आइए अब बात करते हैं कुछ संक्षिप्त लेकिन महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। मृत्युदंड का वैकल्पिक तरीका। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से मृत्युदंड की सजा देने के लिए फांसी के अलावा किसी ऐसे अन्य वैकल्पिक तरीके पर डेटा प्रदान करने की मांग की है जो सम्मानजनक और कम दर्दनाक हो तथा सामाजिक रूप से स्वीकार्य हो। सुप्रीम कोर्ट ने ये मांग फांसी के रूप में मृत्युदंड की संवैधानिकता को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान की। दंड प्रक्रिया संहिता यानी सीआरपीसी 1973 में ये प्रावधान किया गया है कि मृत्युदंड पाने वाले व्यक्ति को तब तक फंदे से लटकाया जाना चाहिए जब तक कि उसकी मृत्यु न हो जाए। इससे पहले केंद्र ने फायरिंग स्क्वाड और घातक इंजेक्शन जैसे अन्य तरीकों के बजाय फांसी द्वारा मृत्युदंड देने का समर्थन किया था।
और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रही शब्दावलियों के बारे में। स्टिकी मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति के स्टिकी होने का अनिवार्य रूप से अर्थ ये है कि मुद्रास्फीति में होने वाली संभावित गिरावट में आशा से ज़्यादा समय लग सकता है। खाद्य और ईंधन की ऊँची कीमत ने व्यापक रूप से अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया है और अन्य वस्तुओं को महँगा बना दिया है। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम। इस कानून को संसद ने 1980 में पारित किया था। ये कानून राज्य को किसी औपचारिक आरोप के बिना और सुनवाई के बिना किसी व्यक्ति को हिरासत में लेने का अधिकार देता है। अधिनियम के तहत यदि किसी व्यक्ति के कृत्य राज्य की सुरक्षा या लोक व्यवस्था बनाए रखने के खिलाफ हैं तो उन कृत्यों को रोकने के लिए उस व्यक्ति को हिरासत में लिया जा सकता है। ये एक प्रशासनिक आदेश है, इसे डिविजनल कमिश्नर या जिला मजिस्ट्रेट पारित करता है। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम तब भी लगाया जा सकता है जब कोई व्यक्ति पुलिस हिरासत में हो या किसी व्यक्ति को जमानत दे दी गई हो या व्यक्ति को अदालत ने बरी कर दिया हो। निर्देशित ऊर्जा हथियार। सेना प्रमुख ने डीईडब्ल्यू यानी डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स जैसी भविष्य की तकनीकों को अपनाने की आवश्यकता पर बल दिया है। डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स अम्ब्रेला शब्दावली है। ये उन तकनीकों को कवर करती है जो केंद्रीकृत विद्युत चुंबकीय ऊर्जा या फिर परमाणु या उप परमाणु कणों की एक बीम उत्पन्न करती है। यह प्रत्यक्ष ऊर्जा का उपयोग विरोधी उपकरणों, सुविधाओं और कर्मियों को निष्क्रिय करने, क्षति पहुँचाने या नष्ट करने के लिए किया जाता है। डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स के लाभ ये हैं कि ये प्रकाश तरंगों के समान गति करने में सक्षम है। इसमें स्टील्थ के समान प्रदर्शन क्षमता होती है। इसके अलावा इसका लक्ष्य सटीक होता है। आईएनएस एंड्रोथ पनडुब्बी रोधी पोत आईएनएस एंड्रोथ को लॉन्च किया गया। ये आठ पनडुब्बी रोधी वारफायर शैलो वाटरक्राफ्ट की श्रृंखला में दूसरा पोत है। इस श्रृंखला का पहला पोत आईएनएस अर्नाला था। इसका एंड्रोथ नाम लक्षद्वीप द्वीप समूह के सबसे बड़े और सबसे लंबे द्वीप एंड्रोथ द्वीप से लिया गया है। चंदन काष्ठ बुद्ध मूर्ति। प्रधानमंत्री ने अपने जापानी समकक्ष को चंदन की लकड़ी से बनी बुद्ध की प्रतिमा भेंट की। प्रतिमा में बुद्ध बोधि वृक्ष के नीचे ध्यान मुद्रा में बैठे हुए हैं। चंदन पर नक्काशी की कला सदियों से कर्नाटक की सांस्कृतिक विरासत का अभिन्न अंग रही है। चंदन एक सदाबहार वृक्ष है। ये वृक्ष ज़्यादातर कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में पाया जाता है। ये आमतौर पर रेतीली या पथरीली लाल मृदा में उगता है। इसका तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस से अड़तीस डिग्री सेल्सियस होता है। इसके लिए वार्षिक वर्षा 500 से 3000 मिलीमीटर तक होनी चाहिए। उत्तर भारत में भूकंप के झटके महसूस किए गए। उत्तरी अफ़गानिस्तान में 6.6 की तीव्रता वाला भूकंप आया था। ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराने के कारण आया था। इसी भूकंप की वजह से भारत में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। भूकंप का अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर हिंदुकुश क्षेत्र को माना गया है। हिंदुकुश हिमालय का भाग है। अधिकेंद्र भूकंप के उत्पत्ति केंद्र के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह का वो भाग होता है जहाँ सबसे पहले भूकंप का अनुभव होता है। भ्रंश की गहराई 150 किलोमीटर से ज्यादा है और इससे पहले प्राथमिक तरंगों और फिर द्वितीय तरंगों का अनुभव किया गया था। प्राथमिक तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, इनकी गति सबसे ज्यादा होती है। ये तरल और ठोस दोनों माध्यमों में गमन कर सकती हैं। इनको हम पी तरंगों के नाम से भी जानते हैं। और द्वितीयक तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, यानी ट्रांसवर्स तरंगे होती हैं। इनकी गति अपेक्षाकृत कम होती है और ये केवल ठोस माध्यम में ही गमन कर सकती हैं। और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रही प्रजातियों के बारे में। हाउस स्पैरो, गौरैया। 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनको हाउस स्पैरो भी कहा जाता है। आईयूसीएन में इनकी स्थिति लीस्ट कंसर्न की है। गौरैया एक सामाजिक प्रजाति है जो 8 से 10 के समूह में रहती हैं। इन्हें इमारतों में घोंसला बनाने के लिए जाना जाता है। इसे वनों की बजाय मनुष्यों के निकट संपर्क में रहने के लिए जाना जाता है। ये प्रजाति अंटार्कटिका, चीन और जापान को छोड़कर प्रत्येक महाद्वीप में पाई जाती है। ये यूरेशिया और उत्तरी अफ्रीका की स्थानिक प्रजाति है। इनकी आबादी में बीते दशकों में काफी गिरावट आई है और इसका कारण है पर्यावास क्षति, भोजन के लिए घटते पारिस्थितिक संसाधन, प्रदूषण का उच्च स्तर, माइक्रोवेव टावर से होने वाला उत्सर्जन आदि। आपको बता दें कि केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली का राजकीय पक्षी गौरैया है। International liquid mirror telescope Uttarakhand के देवस्थल में एशिया के सबसे बड़े ILMT यानी इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया। इसका स्वामित्व Aryabhatta research institute of observational sciences यानी एरीज के पास है। देवस्थल में और भी कई टेलीस्कोप इकाई हैं, जैसे कि देवस्थल ऑप्टिकल टेलीस्कोप और देवस्थल फास्ट ऑप्टिकल टेलीस्कोप। LMTs यानी कि लिक्विड मिरर टेलीस्कोप ऐसे उपकरण हैं जिनमें एक दर्पण होता है। ये दर्पण एक परावर्तक तरल जो कि अनिवार्य रूप से पारा होता है उसका बना होता है। हालांकि अन्य तरल पदार्थ जैसे कि गैलियम की कम पिघलने वाली मिश्र धातुओं का भी इसमें उपयोग किया जाता है। लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थिर टेलीस्कोप हैं। ये आकाश के एक छोटे से हिस्से की छवि का निर्माण करती है जो इनके लंबवत शीर्ष बिंदु पर होता है। ये तारों, आकाशगंगाओं, सुपरनोवा विस्फोटों तथा क्षुद्र ग्रहों से लेकर अंतरिक्ष मलबे तक किसी भी संभावित खगोलीय पिंड की तस्वीर लेने में सक्षम है। अगला टॉपिक है शुक्र ग्रह। एटला रेजियो की तस्वीरें शुक्र ग्रह पर ज्वालामुखीय गतिविधि के प्रमाण प्रस्तुत करती हैं। ये तस्वीरें 1990 और उन्नीस के बीच नासा के मैगलन अंतरिक्ष यान ने ली थी। एटला रेजियो में शुक्र के दो सबसे बड़े ज्वालामुखी ओजामोन्स और माटमोन्स स्थित हैं। आपको बता दें कि शुक्र सूर्य का दूसरा सबसे निकटतम ग्रह है। इसे अक्सर पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के रूप में भी जाना जाता है। पृथ्वी और शुक्र दोनों का आकार, घनत्व और गुरुत्वाकर्षण लगभग समान है। शुक्र सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। अधिकतर अन्य ग्रहों की तुलना में यह अपनी धुरी पर विपरीत दिशा में घूर्णन करता है। इसके अलावा अंत में एक इंपॉर्टेंट जानकारी है। दरअसल हमने लास्ट वाले अपने एपिसोड में ये बताया था आपको कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को 146 देशों में 126वें स्थान पर रखा गया है। लेकिन इस जानकारी को आप अब करेक्ट कर लीजिए। भारत एक देशों में 126वें स्थान पर रहा है।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी Vision IAS की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।